Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. Class tenth Hindi की बुक का चैप्टर संस्कृति। जो शब्द सबसे कम समझ में आते हैं और जिनका उपयोग होता है सबसे अधिक, ऐसे दो शब्द हैं सभ्यता और संस्कृति। तो बेसिकली इस चैप्टर में ना राइटर ने हमें सभ्यता का मतलब क्या होता है और संस्कृति का मतलब क्या होता है ये हमें समझाने की कोशिश की गई है। क्या आपको पता है कि सभ्यता और संस्कृति का क्या मतलब होता है? पता है तो अभी चैप्टर कंप्लीट होने से पहले आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आप क्या समझते हैं। तो देखिए, संस्कृति ये पहले आती है और संस्कृति से ही हमारी सभ्यता बनती है। ये चीज़ हम लोगों को समझनी होगी। संस्कृति क्या होती है? मानो आपने जैसे एक आग का है ना, आग डेवलप करी किसी ने, मतलब किसी ने इन्वेंट ही तो करी है कि भाई पत्थर को रगड़ने से कुछ चिंगारी निकलती है और फिर आग बन जाती है, और फिर उस आग से हमारा खाना पचने लगा हमारी बॉडी में। उससे पहले खाना इतनी मुश्किल से हम लोग खा पाते थे और बॉडी में बहुत ही मुश्किल से वो पचता था। आग की वजह से ये सारी की सारी चीज़ें काफ़ी आसान हो गई। यही सारे एग्जाम्पल ये आगे चैप्टर में हमें मिलेंगे। सुई धागा किसी ने इन्वेंट किया होगा तो कितनी बड़ी इन्वेंशन रही होगी। पहले ज़माने में ठंड में गर्मी में अपने शरीर को बचाने के लिए कपड़ा कैसे बनाया, एक चीज़ को दूसरी चीज़ से सिल करके कपड़ा बन गया। तो ये सारी संस्कृति बनी। कैसे कि आग का इस्तेमाल सब लोग करने लगे, सबके फ़ायदे के लिए उसका इस्तेमाल होने लगा, है ना। कपड़ा बना तो कपड़े से काफ़ी लोगों को फ़ायदा मिला, है ना। कई बार हमें अपने मौसम से बचाव के लिए भी, सुंदर दिखने के लिए भी। फिर सभी लोग कपड़े पहनने लगे, सभी आग से खाना बनाने लगे। तो ये जो पहले हमारी संस्कृति थी अब हमारी सभ्यता का हिस्सा बन गई और सभी लोग इसका इस्तेमाल करने लगे। तो संस्कृति शुरुआत होती है किसी एक अच्छे काम की जो सबके लिए लाभकारी हो, और जब उसको पूरा समाज इस्तेमाल करने लगता है तो वो हमारी सभ्यता का हिस्सा बन जाता है। अब देखते हैं आगे चैप्टर में क्या कहने की कोशिश की जा रही है। इन दो शब्दों के साथ जब अनेक विशेषण जुड़ जाते हैं, उदाहरण के लिए जैसे भौतिक सभ्यता, आध्यात्मिक सभ्यता, तब दोनों शब्दों का जो थोड़ा बहुत अर्थ समझ में आया रहता है वह भी गलत सलत हो जाता है। तो आपका एनसीईआरटी का पहला ही क्वेश्चन है कि हमें सभ्यता और संस्कृति का जो मतलब है वो कब हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। तो जब हम भौतिक सभ्यता या फिर आध्यात्मिक सभ्यता इस तरीके की चीज़ें हम जोड़ने लगते हैं तो हमें और भी समझ नहीं आता कि एक्चुअली ये सभ्यता का मतलब क्या होता है। क्या यह एक ही चीज़ है अथवा दो वस्तुएं हैं? तो हमें समझ ही नहीं आ पाता कि क्या संस्कृति सभ्यता इनका मतलब एक ही है या ये अलग-अलग है। यदि दो हैं तो दोनों में अंतर क्या है, हम इसे अपने तरीके पर समझाने की कोशिश करें। तो हम कैसे समझें इन दोनों मतलबों को, तो राइटर ने हमें अच्छे से चैप्टर में समझाया है। अब आगे कहते हैं, कल्पना कीजिए उस समय की जब मानव समाज का अग्नि देवता से साक्षात नहीं हुआ था, यानी कि मानव समाज को अग्नि की जानकारी नहीं थी। आज तो घर घर चूल्हा जलता है। जिस आदमी ने पहले आग का आविष्कार किया होगा वह कितना बड़ा आविष्कर्ता होगा, यानी कि सबसे पहले जिसने फायर को इन्वेंट किया होगा वो कितना बड़ा इन्वेंटर रहा होगा, राइट। अथवा कल्पना कीजिए उस समय की जब मानव को सुई धागे का परिचय ना था, जिस मनुष्य के दिमाग में पहले पहल बात आई होगी कि लोहे के एक टुकड़े को घिसकर उसके एक सिरे को छेद कर और छेद में धागा पिरोकर कपड़े के दो टुकड़े एक साथ जोड़े जा सकते हैं, वह भी कितना बड़ा आविष्कार करता रहा होगा। मतलब कपड़ा, मतलब सिलना, सुई धागा भी भाई कितनी बड़ी इन्वेंशन है, है ना। इन दो उदाहरणों पर विचार कीजिए। पहले उदाहरण में एक चीज़ है किसी व्यक्ति विशेष की आग का आविष्कार कर सकने की शक्ति, और दूसरी चीज़ है आग का आविष्कार। एक तो हुई भाई कि कोई इंसान कर पाया, और दूसरा कि भाई आग का आविष्कार हो चुका है। इसी प्रकार दूसरे सुई धागे के उदाहरण में एक चीज़ है सुई धागे का आविष्कार कर सकने की शक्ति, और दूसरी चीज़ है सुई धागे का आविष्कार। क्योंकि भाई कोई काम होगा उसके लिए आपके पास उस काम करने की शक्ति होनी चाहिए ना, तभी तो वो काम हो पाएगा। इसलिए तो अलग-अलग बातें कही हैं राइटर ने। जिस योग्यता, प्रवृत्ति अथवा प्रेरणा, योग्यता होती है हमारी किसी भी काम करने की क्षमता, प्रवृत्ति जो हम किस तरह से उसको काम करेंगे, हमारी प्रेरणा, हमारा जो मोटिवेशन है जिसके बल पर आग का या सुई धागे का आविष्कार हुआ है, वह है व्यक्ति विशेष की संस्कृति। तो हमारी संस्कृति क्या है? हमारी योग्यता, हमारी प्रेरणा, ये हमारी संस्कृति है। और उस संस्कृति द्वारा जो आविष्कार हुआ, जो चीज़ उसने अपने तथा दूसरों के लिए आविष्कृत की, उसका नाम है सभ्यता। तो जो फाइनल प्रोडक्ट बन के आया ना, जिसका इस्तेमाल आगे तक किया जा सकता है, वो है सभ्यता। जिस व्यक्ति में पहली चीज़ है, जितनी अधिक वह जैसी परिष्कृत यानी कि शुद्ध की हुई मात्रा में होगी, वह व्यक्ति उतना ही अधिक, वह उतना ही परिष्कृत आविष्कार करता होगा। मतलब जिस व्यक्ति में जितनी संस्कृति होगी वह उतना ही शुद्ध होगा, वह उतना ही अच्छा आविष्कार करता होगा, जिसमें जितनी संस्कृति होगी। और संस्कृति क्या है? संस्कृति हमारी योग्यता है, हमारी प्रेरणा है, हमारी इच्छा शक्ति है।
एक संस्कृत व्यक्ति तो एक बहुत ही अच्छी प्रेरणा वाला, अच्छी संस्कृति वाला जो व्यक्ति होगा, उसको हम एक बेसिकली एक नाइस पर्सन जो होगा, उसको हम एक संस्कृत व्यक्ति कहेंगे। एक संस्कृत व्यक्ति किसी नई चीज़ की खोज करता है, किंतु उसकी संतान को वह अपने पूर्वज से अनायास ही प्राप्त हो जाती है। तो बेसिकली इसका मतलब है कि एक संस्कृत व्यक्ति, एक बहुत ही जो मेहनती इंसान है, वो किसी चीज़ की खोज कर रहा है, बट उसके बच्चों को वो चीज़ ऐसे ही मिल जाती है। अब आप देखिए कि आप में से बहुत से लोगों ने के पेरेंट्स जो होंगे उन्होंने घर अपने दम पे बनाया होगा, अपनी मेहनत से, अपने पैसे से, और जब आप बड़े होंगे तो आपको वो घर ऐसे ही मिल जाएगा। तो यही बात है कि एक संस्कृत व्यक्ति कोई चीज़ बनाता है और उसके बच्चों को ऐसे ही वो चीज़ मिल जाती है। जिस व्यक्ति की बुद्धि ने अथवा उसके विवेक ने किसी नए तथ्य का दर्शन किया, वह व्यक्ति ही वास्तविक सांस्कृतिक व्यक्ति है। अब राइटर ये बोलते हैं कि एक्चुअली सच में सांस्कृतिक व्यक्ति कौन है? ऐसा व्यक्ति जिसकी बुद्धि, जिसकी समझ ने किसी नई चीज़ को जन्म दिया। यहाँ पे आप ये समझ सकते हैं कि जो व्यक्ति अपनी मेहनत से कुछ कर रहा है वही व्यक्ति एक संस्कृत व्यक्ति है राइटर के अकॉर्डिंग। और उसकी संतान जिसे अपने पूर्वज से वह वस्तु अनायास ही प्राप्त हो जाए, वह अपने पूर्वज की भांति सभ्य भले ही बन जाए, संस्कृत नहीं कहला सकता। तो आगे राइटर बोलते हैं कि संस्कृत तो वो है व्यक्ति जो अपने दम पर, अपने बलबूते पर कुछ हासिल करे, उसके आगे वाली पीढ़ियों को जो चीज़ मिल जा रही है वो उसको अच्छे से भोग रहे हैं, तो वो सभ्य तो हो सकती है आने वाली पीढ़ियाँ, बट आने वाली पीढ़ियों ने अगर अपने दम पर कुछ नहीं करा है तो वो संस्कृत नहीं हो सकती हैं, सभ्य भले ही हों। एक आधुनिक उदाहरण लेते हैं। न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत का आविष्कार किया, वह संस्कृत मानव था। आज के युग का भौतिक विज्ञान का विद्यार्थी गुरुत्वाकर्षण के नियम से तो परिचित है, लेकिन उसके साथ उसे और भी अनेक बातों का ज्ञान प्राप्त है जिनसे शायद न्यूटन अपरिचित ही रहा। ऐसा होने पर भी हम आज के भौतिक विज्ञान के विद्यार्थी को न्यूटन की अपेक्षा अधिक सभ्य भले ही कह सके, पर न्यूटन जितना संस्कृत नहीं कह सकते। तो यहाँ पर राइटर न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के जो सिद्धांत हैं, उन्होंने जो इन्वेंट किया, उनके दम पर ही तो कितने सारे लॉस चल रहे हैं कि भाई कोई चीज़ है वो धरती पर आकर गिरेगी ही गिरेगी, क्योंकि धरती में गुरुत्वाकर्षण की ताकत है। उस समय पर न्यूटन ने खुद इजाद किया। आज दुनिया में हर किसी को, छोटे-छोटे बच्चे को भी आजकल ये बात पता है। तो राइटर बोलते हैं कि सब न्यूटन से ज़्यादा सभ्य तो हो सकते हैं, पर न्यूटन से ज़्यादा संस्कृत नहीं है वो। क्यों? क्योंकि न्यूटन ने उस चीज़ को इजाद किया था, लोगों ने तो सिर्फ उसको आगे बढ़ाया है।
आगे हम लोग देखते हैं, आग के आविष्कार में कदाचित पेट की ज्वाला की प्रेरणा एक कारण रही। सुई धागे के आविष्कार में शायद शीतोष्ण से बचाने तथा शरीर को सजाने की प्रवृत्ति का विशेष हाथ रहा। तो यहाँ पे ये मतलब है कि आग के आविष्कार से कदाचित मतलब ऑफ कोर्स की जो पेट की ज्वाला है, हमारे पेट में आग होती है, हमारा खाना उसी से हमारे पेट की जो गर्मी है फायर है उससे पचता है। राइटर बोलते हैं कि आग शायद हमारे पेट की फायर की प्रेरणा है। सुई धागे का आविष्कार शायद इसलिए हुआ होगा कि शीतोष्ण, शीतोष्ण मतलब ठंडे गर्म से अपने शरीर को बचाना, ये प्रेरणा रही होगी सुई धागे की जो इन्वेंशन है। अब कल्पना कीजिए उस आदमी की जिसका पेट भरा है, जिसका तन ढका है, लेकिन जब वह खुले आकाश के नीचे सोया हुआ रात के जगमगाते तारों को देखता है तो उसको केवल इसलिए नींद नहीं आती क्योंकि वह यह जानने के लिए परेशान है कि आखिर यह मोती भरा थाल क्या है। तो अब सपोज करिए कि कोई पर्सन है, आ, वो उसका पेट भरा है, उसने अच्छे कपड़े पहने हैं, जब वो रात को एक सपोज करो पार्क में लेटा है और आसमान में देख रहा है कि भाई ये मोती जैसा आसमान में क्या है, अब उसके अंदर क्यूरोसिटी आई, अब उसको जानना है कि ये क्या है। हम तो राइटर ये बोलते हैं हमारी सभ्यता का एक बड़ा अंश हमें ऐसे संस्कृत आदमियों से मिला है। यहाँ पर ना इस तरीके के बोल रहे हैं कि राइटर जो इंसान ना निठल्ला ना बैठे, मतलब आपके पास खाने के लिए भी सब कुछ है, आपके पास पेट भरने के लिए है, आपके पास कपड़े पहनने के लिए आपका घर है, सब कुछ है, उसके बाद अगर कोई इंसान निठल्ला नहीं बैठा है, खाली बैठ करके पूरे दिन अपना टाइम वेस्ट नहीं कर रहा है ना, वही इंसान सभ्य है या फिर वही इंसान संस्कृत है। जो इंसान के पास सब कुछ है फिर भी उसमें काम करने की प्रेरणा है ना, वही इंसान संस्कृत है। तो हमारी सभ्यता का एक बड़ा अंश हमें संस्कृत आदमियों से ही मिला है जिन्होंने लाइफ में कुछ हमें अचीव करके दिया है। जिनकी चेतना पर, चेतना होता है मन या फिर आपका दिमाग पर स्थूल भौतिक कारणों का प्रभाव प्रधान रहा है, किंतु उसका कुछ हिस्सा हमें मनीषियों से भी मिला है जिन्होंने तथ्य विशेष को किसी भौतिक प्रेरणा के वशीभूत होकर नहीं बल्कि उनके अपने अंदर की सहज संस्कृति के ही कारण प्राप्त किया है। तो यहाँ पर राइटर ये बोलने की कोशिश कर रहे हैं बहुत ही टफ हिंदी में कि हमें बहुत सारी चीज़ें तो अपनी लाइफ में इसलिए मिली हैं क्योंकि इंसान को कंफर्ट चाहिए था। जैसे कि आग का आविष्कार हुआ क्योंकि खाना अच्छे से खाना था, कपड़े का आविष्कार हुआ क्योंकि तन को ढकना था, बहुत सारी कंफर्ट की चीज़ें होती हैं। तो ठीक है, तो भौतिक कारण का मतलब होता है हमारी मटीरियल चीज़ों के लिए, हमारी ज़रूरतें पूरी करने के लिए भी बहुत सारी इन्वेंशंस हुई हैं। बट बहुत सारे मनीषी आप कह सकते हैं साइंटिस्ट टाइप के लोग, वो इसलिए भी हुए हैं ताकि हमारे अंदर की जो संस्कृति है, पहले स्टार्टिंग में वर्ड आया था ना भौतिक और आध्यात्मिक, तो भौतिक चीज़ें भी हमें मिली हैं हमारे आसपास की सुख सुविधा, और आध्यात्मिक यानी कि जिससे हमारा ज्ञान बढ़ता है, ऐसी चीज़ें भी हमें बहुत मिली हैं हमारे जो पूर्वज थे उनसे। रात के तारों को देखकर ना सो सकने वाला मनीषी हमारे आज के ज्ञान का ऐसा ही प्रथम पुरस्कर्ता था। मतलब रात को उसने तारे देखे और सोचा कि भाई ये तारे कर क्या रहे हैं। उसकी कोई फिजिकल लाइफ में तो कोई उसकी डिमांड पूरी हो नहीं रही थी ना, बट उसने देखा भाई ये जो तारे हैं इनको भी मुझे जानना है। तो वो हुआ भाई हमारा जो आध्यात्मिक प्रेरणा को लेकर के। भौतिक प्रेरणा ज्ञानेप्सा, क्या ये दो ही मानव संस्कृति के माता पिता हैं? तो भौतिक प्रेरणा यानी कि आपके जो फिजिकल कंफर्ट्स हैं वो मिलते रहे, और ज्ञानेप्सा यानी कि आपको ज्ञान प्राप्त करने की जो इच्छा है, क्या मानव संस्कृति के माता पिता यही हैं? मानव संस्कृति भौतिक इच्छाएं पूरी हो जाए और हम लोगों की आध्यात्मिक इच्छा है बेसिकली हमारे ज्ञान को पाने की इच्छा पूरी हो जाए, क्या इसी से संस्कृति बनती है? दूसरे के मुंह में कौर डालने के लिए जो अपने मुंह का कौर छोड़ देता है उसको यह बात क्यों और कैसे सूझती है? मतलब कि आपके अंदर जो दान देने की जो फीलिंग होती है वो कहाँ से आती है फिर? रोगी बच्चे को सारी रात गोद में लिए जो माता बैठी रहती है वह आखिर ऐसा क्यों करती है? सुनते हैं कि रूस का भाग्य विधाता लेनिन अपनी डेस्क में रखे हुए डबल रोटी के सूखे टुकड़े स्वयं न खाकर दूसरों को खिला दिया करता था। वह आखिर ऐसा क्यों करता था? संसार के मजदूरों को सुखी देखने का स्वप्न देखने देखते हुए कार्ल मार्क्स ने अपना सारा जीवन दुख में बिता दिया। और इन सबसे बढ़कर आज नहीं, आज से ढाई हज़ार वर्ष पूर्व सिद्धार्थ यानी कि गौतम बुद्ध ने अपना घर केवल इसलिए त्याग दिया ताकि इस तृष्णा के वशीभूत लटकती कटकती मानवता सुख से रह सके, यानी कि जो लोभी मानवता है ना वो सुख से रह सके, इसलिए गौतम बुद्ध ने अपना घर त्याग कर दिया था। रूस के भाग्यविधाता बेसिकली जो वहाँ के लीडर रहे हैं लेनिन, वो अपना खाना दूसरों को दे दिया करते थे। कार्ल मार्क्स जिसकी वजह से आज बहुत सारे मजदूरों को राइट्स मिले हैं, उन्होंने पूरा जीवन खुद दुख में बिता दिया। तो ये लोग कौन हैं? क्या हमें इन्हें संस्कृत लोग नहीं कहेंगे? भले ही इन्होंने कोई इन्वेंशन ना की हो, बट अपने को त्याग करके दूसरों के लिए जो काम करना है वो भी तो एक संस्कृत मानव ही कर सकता है। हमारी समझ में मानव संस्कृति की जो योग्यता आग व सुई धागे का आविष्कार कराती है वह भी संस्कृति है। जो योग्यता तारों की जानकारी कराती है वह भी, और जो योग्यता किसी मानव से सर्वस्व त्याग कराती है वह भी संस्कृति है। This is very very important कि भाई संस्कृति क्या है, जो इन्वेंशन करवा रही है, जो हमें ज्ञान दे रही है और जो दूसरों के लिए त्याग कर रही है, वही मानव संस्कृति संस्कृति है।
और सभ्यता क्या है? सभ्यता है संस्कृति का परिणाम। संस्कृति मिलने के बाद उसको जब फॉलो किया जाता है तो उससे मिलती है हमें सभ्यता। हमारे खाने पीने के तरीके, हमारे ओढ़ने पहनने के तरीके, हमारे गमनागमन के साधन, हमारे परस्पर कट मरने के तरीके, सब हमारी सभ्यता है। मानव की जो योग्यता उससे आत्मविनाश के साधनों का आविष्कार कराती है, हम उसे उसकी संस्कृति कहें या असंस्कृति। अब राइटर आगे बोलते हैं कि संस्कृति और सभ्यता तो हमने समझ लिया कि हमारी जो बेसिक नीड्स पूरी हो रही है, हम जो इन्वेंशंस कर रहे हैं, ये सब तो संस्कृति है। बट दूसरों का नुकसान करने के लिए जो इन्वेंशंस हो रही हैं, क्या उसको हम लोग संस्कृति कहेंगे या फिर असंस्कृति कहेंगे, सभ्यता कहेंगे या फिर असभ्यता कहेंगे? तो भाई वो तो असभ्यता और असंस्कृति ही कही जाएगी जिससे दूसरों का नुकसान हो रहा है। और जिन साधनों के बल पर वह दिन रात आत्मविनाश में जुटा हुआ है, उन्हें हम उसकी सभ्यता समझें या असभ्यता? संस्कृति का यदि कल्याण की भावना से नाता टूट जाए तो असंस्कृति होकर ही रहेगी, और ऐसी संस्कृति का अव्यंशंभावी परिणाम असभ्यता के अतिरिक्त दूसरा क्या होगा? तो राइटर बोलते हैं कि अगर संस्कृति ऐसी हो गई है कि एक इंसान दूसरे को काटने को दौड़ रहा है, एक देश दूसरे का सिर्फ नुकसान करने का सोच रहा है, तो ऐसी संस्कृति और सभ्यता नहीं चल सकती, उनका विनाश ज़रूर होगा एक ना एक दिन। संस्कृति के नाम से जिस कूड़े करकट के ढेर का बोध होता है वह ना संस्कृति है और ना रक्षणीय वस्तु। अब राइटर आज की जनरेशन का बोलते हैं, हमें बोला जाता था ना कि लड़कियों को ऐसे नहीं करना चाहिए, लड़कों को ये नहीं करना चाहिए, बहुत सारी जो बंधन हम पे लगाए जाते थे क्योंकि पहले ऐसा होता था। राइटर यहाँ पर बोल रहे हैं कि भाई समय के साथ ना चीज़ें बदल जाती हैं और समय के साथ जो चीज़ें बदल गई है ना तो आप भी बदलो। संस्कृति या फिर सभ्यता के नाम पर कूड़ा जो करकट है ना उसको इकट्ठा मत करो। मानव ने जब जब प्रज्ञा और मैत्री भाव से किसी नए तथ्य का दर्शन किया है तो उसने कोई वस्तु नहीं देखी जिसकी रक्षा के लिए दल बंदियों की ज़रूरत है। मतलब बेसिकली जब हमने सभ्यता या फिर संस्कृति ईजाद की है तो हमने कुछ ऐसा ईजाद नहीं कर दिया है कि जिसके लिए बहुत सारे लोगों को रक्षा करने के लिए आना पड़े कि जिसने तो हमारी इज्जत खराब कर दी। इज्जत बनाई किसने और इज्जत खराब करने की डेफिनेशन किसने दी, हमें नहीं पता ना, ये लोगों का बनाया हुआ है। बट अगर किसी भी चीज़ से एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी को नुकसान हो रहा है, लोगों को नुकसान हो रहा है, तो उसको ख़त्म कर देना चाहिए। मानव संस्कृति एक अविभाज्य वस्तु है और उसमें जितना अंश कल्याण का है वह अकल्याणकर की अपेक्षा श्रेष्ठ ही नहीं स्थायी भी है। तो भाई संस्कृति या फिर मानव की जो सभ्यता है वो बहुत बड़ी है, जिससे भला हो रहा है तो बढ़िया है, वो आगे चलते रहेगा। बट जिससे किसी का भी नुकसान हो रहा है ना, वो बहुत लंबे समय तक नहीं चलने वाली है। ऐसी ना ही सभ्यता चलेगी और ऐसी ना ही संस्कृति चलने वाली है। तो काफ़ी मतलब दिमाग से सोचने वाला ये चैप्टर था। इसके क्वेश्चन आंसर्स भी हम जल्दी ही लेकर के आएंगे। वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर और subscribe. Thank you so much.